अस्सलाम वालेकुम and welcome back to another episode of Style Divers 2। आज ये गाड़ी में हम टेढ़े टेढ़े मूसली बना रहे हैं और फारिग बैठे हुए हैं क्योंकि हमें फ़्लाइट का इंतज़ार है कि मेरी भाभी जो है अभी आने वाली है और मुझे फ़्लाइट में उसे पिक करना है। तो यहाँ पे मैं मलीर कैंट में कैंट बाज़ार की तरफ जो है यहाँ पे मैं पहले मैंने इम्तियाज़ से कुछ ग्रॉसरी की और यहाँ पे मैं वेट कर रही हूँ कि उसका मैसेज आ जाए या कॉल आ जाए तो फिर मैं Airport की तरफ जाऊँ, क्योंकि सफ़र तो सिर्फ पाँच छः मिनट का ही है और बस लैंड ही होने वाला है एरोप्लेन। और यहाँ से मुझे एरोप्लेन्स भी नज़र आ रहे हैं जो कि लैंड हो रहे हैं और बहुत ही प्यारा व्यू लगता है वो। मैंने ये कोशिश की कि बजाय नीचे ग्राउंड फ्लोर पे पार्किंग करने के मैंने जो डिपार्चर वाला जो साइड है वहाँ से उसे रिसीव करूँगी। उसे मैंने कह भी दिया है कि ऊपर की तरफ आ जाए, इस तरह से टाइम भी बचता है और पार्किंग में भी नहीं लगना पड़ता और इजीली जो है इंसान फ़ौरन ही अपना पैसेंजर पिक करते हैं और हम नीचे उतर आते हैं। अच्छा, गार्ड्स ने मुझसे पूछा कि आप रिसीविंग करने जा रही हैं तो you have to park down, तो मैंने कहा नहीं, वो मुझे जल्दी भी है और वो ऊपर आ भी चुकी हैं मेरी सिस्टर, तो <laughs> जाने दिया है सब वालों ने। सच बोला था मैंने, ये नहीं था कहा कि मैं डिपार्चर करी, मैंने यही कहा कि मैं रिसीव करने जा रही हूँ। सो बहरहाल thanks to them. और भाभी खैर खैरियत से आ गई, नरगिस आ गई और मैंने उसको रिसीव किया। और साथ में मैं अब सोच रही थी कि अभी मुझे डिनर में कुछ बनाना है तो क्या बनाया जाए, और नज़र थी मेरी इसके हाथ में जो मिठाई का डब्बा है ना, ओए होए होए होए, पंजाब की मिठाइयाँ, क्या बात है जनाब। और वो खोए वाली बर्फ़ी यकीनन लेकर आई होगी, ये मेरे जहन में था और वाकई में वही थी। <laughs> क्या करें जनाब, सोचना पड़ता है ना, इन बातों के बारे में ना सोचे तो ज़िंदगी ज़रा थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। ये बातें इंसान सोचता रहे कि मिठाई कहाँ से अच्छी मिल जाएगी और खाने को अच्छा कहाँ से मिलेगा, तो इससे ज़िंदगी आसान रहती है। बहुत प्यारा मौसम है और हम तो जैकेट्स लेके पहन के निकले, लेकिन बाहर तो कराची वाले तो जनाब उनको तो ठंड ही नहीं लगती। किसी ने भी कोई ख़ास जैकेट वगैरह नहीं पहनी थी, किसी एक ने कार्डिगन या स्वेटर पहना हुआ था। तो मैंने कहा जैस्मिन हम तो एलियन लग रहे हैं, तो <laughs> इसी बात पे फिर हमने जैकेट्स अपनी उतार दी। क्या करें, ये जैकेट्स हर साल हम लोग निकालते हैं पहनने के लिए, लेकिन कराची का मौसम इस कदर सर्द नहीं होता कि इंसान अपना शौक़ पूरा कर सके सर्दियों के कपड़ों के लिए। तो इसके लिए पंजाब या इंटीरियर से या फिर पहाड़ों की तरफ जाना पड़ेगा। तो आज की मेरी recipe है shalgam palak. जी हाँ, क्योंकि ये सर्दियों की बेहतरीन सब्ज़ी है और आपने इसको ज़रूर अपने इंटेक में रखना है, क्योंकि ये मौसम के जो सब्ज़ी और फल होते हैं ये मौसम के जो बुरे असरात हैं उसको भी ज़ायल करते हैं और मज़ा तो आता है जनाब शलजम और palak का दोनों का एक कम्बो हो।
शलजम का इतना अच्छा फ्लेवर आता है अगर गोश्त के साथ भी डालें, या मैंने एक दफ़ा किसी का सुना था कि वो शलजम और आलू बनाए थे उन्होंने, मैंने कहा ये तो कभी मैंने ट्राई नहीं किए। अब पाकिस्तानी कौम है ना, हर चीज़ में आलू डाल देते हैं। <laughs> अब मैंने तो वो कभी ट्राई नहीं किया। हाँ, शलजम गोश्त हो जाता है या शलजम palak हो जाती है, या कभी ये शलजम palak के अंदर भी गोश्त डाल देते हैं। तो बच्चों को ज़रूर इसका आदी बनाएं कि सब्जियों का और अफादियत बताएं, खूब बच्चों को बता बता के ना पका दें कि वो मजबूर हो जाएं सब्ज़ी को भी खाने के लिए और हर किस्म की सब्ज़ी को खाने के लिए। <laughs> अच्छा, इसमें भी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सब्ज़ी को बनाने के लिए आपने इसी तरह से शलजम जो है पील करने हैं, उनको काटना है और अगर आप चाहते हैं उनको बॉईल करना तो बॉईल भी कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे मैं गुड़ वाले चावल बना रही हूँ और इसमें मैंने ये दम लगाने लगी हूँ। इसकी रेसिपी ऑलरेडी आपके पास मौजूद है, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। अगर आप चाह रहे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी बता दूँगी। ठीक हो गया। और साथ में दराज़ में आपने मेरी दराज़ जो पेज है उसको भी लाइक करना है, वो भी डिस्क्रिप्शन में मैं मेंशन करूँगी और उसमें से कुछ प्रोडक्ट्स अगर आपको चाहिए तो ज़रूर ऑर्डर करें। लें जी, यहाँ पे palak भी कट चुकी है, बहुत बारीक मैंने काटी है, देखें मेरा आर्ट। और इसको मैंने तीन दफ़ा जो है अच्छे से खुले पानी में जो है धो भी लिया है। शलजम भी मैंने बारीक काटे हैं, अगर आप इनको अलग से बॉईल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे पूरा मैंने एक लहसुन लिया है और एक टुकड़ा, बड़ा टुकड़ा जो है उसका जिंजर का लिया है, उसको मैंने पीस लिया है। और यहाँ पे मैं अब इसका मसाला तैयार करने लगी हूँ, जिसके लिए मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं और उसको मैं अब ब्राउन करने लगी हूँ। अच्छा, शलजम जो है आप अपने उसमें सैलड में भी ज़रूर रखें। पंजाब में तो अल्लाह बख्शे नाना अबू ने अपने खेतों में ज़रूर सब्ज़ियाँ वगैरह उगाते थे। उनका एक बहुत बड़ा एरिया अहाता बनाया हुआ था, बाउंड्री वॉल, और वहाँ पे मौसम की सब्ज़ियाँ और फल होते थे। और जब हम सर्दियों में जाते थे तो शलजम, palak, मूली और आलू और पता नहीं क्या क्या उन्होंने उगाया होता था और उस कदर बेहतरीन फ्लेवर होता था कि मुझे वो फ्लेवर जो है यहाँ पे सिंध में रहते हुए, कराची में रहते हुए जो है ना वो फ्लेवर नहीं मिला। वो बहुत बेहतरीन ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स वहाँ पे मिलती थीं, मेरा नहीं ख्याल कि अब मिलती हों। सो इन्हीं चीज़ों को याद करते हुए, नाना अबू को याद करते हुए, नानी अम्मी का घर क्या खूबसूरत माहौल होता था और हर चीज़ इस कदर क्वांटिटी में होती थी, इतनी बरकत होती थी हर काम में, हर चीज़ में, हर खाने में कि वो चीज़ें जो है अब नापैद सी लगती हैं। और ऐसे लगता है कि वो तमाम वक्त जो है वो एक कहानियों की तरह है और वो वक्त जैसे कि कोई हमने मैगज़ीन में कोई स्टोरी पढ़ी थी वो था, और वो चीज़ें अब एग्ज़िस्ट नहीं करती, वो लोग अब एग्ज़िस्ट नहीं करते, ना ही वैसे लोग अब एग्ज़िस्ट करते हैं। या शायद ये मेरी ऑब्ज़र्वेशन है, आपका इस बारे में क्या कहना है। शलजम को अच्छी तरह से मैंने भुनाई की है और साथ में मेरी कोशिश है कि मैं चम्मच से ही इसको मैश करती जाऊं ताकि ये साबुत नज़र ना आए और बुरे ना लगें देखने में। अब मैंने जब इसमें ये palak ऐड की है तो ये palak भी अपना पानी छोड़ेगी, तो इसको मैशिंग में, दोनों की मैशिंग में आसानी हो जाएगी, तो इसलिए मैंने इसको दोबारा से ढक दिया है और दम में रख दिया है।
आज जो है चेक पोस्ट जो हैं मलीर कैंट की वो तमाम की तमाम बंद की हुई थी और I think check post two और फाइव जो है वो ऑपरेशनल थी क्योंकि वी वी आई पी मूवमेंट है और जिसकी वजह से कोई वैन वगैरह, कोई आउटसाइडर और मेड्स तो बिल्कुल भी नहीं आ सकी। तो ऑलरेडी जो है मेरी मेड ने कल ऑफ़ लिया था और आज भी जब ये सीन हो गया तो पूछ ना पूछें कि क्या क्या हाल हुआ है और कहाँ कहाँ पे जो है ना इस वक्त बॉडी में पेन हो रही है काम कर कर के। तो ये भी पार्ट ऑफ लाइफ है, इसको इन चीज़ों को भी लेके चलना पड़ता है। साथ साथ मैं बच्चों को भी देख रही हूँ कि क्या पढ़ रहे हैं, क्या हो रहा है। जूस भी बना के दिए फ्रेश गाजरों का। और नेक्स्ट जो मुझे एक्शंस लेने हैं अपनी लाइफ को मज़ीद मुश्किल बनाने के लिए <laughs> वो भी मैं सोच रही हूँ। लें जी, इन्हीं बातों में खाना तैयार हो चुका है। मैंने palak जो है वो डाली थी और उसको अच्छे से दोबारा मैश किया है तमाम सब्ज़ी को। ये है इसकी खूबसूरत सी शक्ल और इसमें मैंने कुतर के आपने ग्रीन चिलीज़ डालनी है जिसका तो क्या ही फ्लेवर आता है और साथ में पिसा हुआ गरम मसाला। आपने देखा मैंने वैसे सब्ज़ी बनाते हुए कोई गरम मसाला नहीं डाला था, लेकिन अब एंड में मैंने खुशबू के लिए थोड़ा सा डाला है और ये बेहतरीन किस्म की सब्ज़ी तैयार है। अगर आप चाह रहे हैं कि नान के साथ लें तो भी चलेगी, चपाती के साथ, बटर वाली चपाती हो, वाइट बटर, ठीक है ना, तो उसके साथ भी। लेकिन हमारे घर में खाया जाता है ये वाइट नहीं, ज़ीरे वाले चावल के साथ। तो मैंने साथ में ज़ीरे वाले चावल भी बनाए हैं। और गैस का इशू क्या आपकी तरफ भी है मुझे ज़रूर बताइएगा, हमारे पास भी है। और मेरी कोशिश होती है कि नाश्ते के वक्त जो गैस आ रही है तो उसी वक्त मैं लंच भी बना लूँ। तो अभी ये शाम रात का वक्त है तो रात के वक्त गैस आ रही थी तो ये रात का ही काम हो सका है। ये देखें जी ज़ीरे वाले चावल और प्लेट मैंने ली है स्टील की, क्योंकि देसी खाना है तो देसी ही स्टाइल में खाया जाए तो ज़्यादा अच्छा लगता है। आपने अचार लेना है अचार ले सकते हैं, वैसे इसका अपना ही बहुत बेहतरीन फ्लेवर होगा, शर्त लगा सकती हूँ, एक दफ़ा बना के ज़रूर खाइएगा। रात को हमारा जाना हुआ बहरिया टाउन की तरफ, ना हमारा वहाँ पे प्लॉट है ना घर है, लेकिन पता नहीं क्यों <laughs> हर दूसरे महीने हम वहाँ पहुँचे होते हैं। और यहाँ पे बेहतरीन फाउंटेन डांसिंग हो रही है, चले मैं आपको दिखाती हूँ। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया देन डू सब्सक्राइब इट, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आती हूँ डाइवर्सिटी। मेरे चैनल का नाम है ना style diverse two. Till next video, next vlog, see you, take care, bye bye.
It's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. So I have vision, can't you see? I'm on the move, make way for me. Stand up, all champions, all champions, stand up, stand up, stand up. All champions, all champions, stand up, all champions, all champions, stand up, stand up, stand up. All champions, all champions, stand up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself up. Stand up, all champions, all champions, stand up, stand up, all champions, all champions, stand up.